current affairs की इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज का हमारा पहला प्रश्न है, Facebook कंपनी के सीईओ मार्क जुकरबर्ग ने कंपनी का नाम बदलकर क्या रखा है? Facebook कंपनी है जो कि इसके सीईओ मार्क जुकरबर्ग हैं और इन्होंने हाल ही में Facebook का नाम बदलकर मेटा रखा है, इसका नाम मेटा रखा है। अगला प्रश्न है, भारत में अग्नि फाइव बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण कहाँ किया गया है? तो यह ओडिशा में किया गया है। भारत में अग्नि फाइव बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण ओडिशा में किया गया है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, आरबीआई ने शक्तिकांत दास का कार्यकाल कितने वर्षों के लिए बढ़ाया? आरबीआई ने शक्तिकांत दास का कार्यकाल कितने वर्षों के लिए बढ़ाया है? तो यह तीन वर्षों के लिए बढ़ाया है। आरबीआई ने शक्तिकांत दास का कार्यकाल तीन वर्षों के लिए बढ़ा दिया है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव की मेजबानी किस शहर ने की है? तो ये रायपुर ने किया है। रायपुर ने राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव की मेजबानी रायपुर ने किया है। अगला प्रश्न है हमारा, नई अहमदाबाद आईपीएल टीम के मालिक कौन बने? नई अहमदाबाद आईपीएल टीम के मालिक कौन बने हैं? तो यह बने हैं आरपीएसजी समूह। आरपीएसजी समूह यह नई अहमदाबाद आईपीएल टीम के मालिक हैं। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, क्लाइमेट टेक इन्वेस्टमेंट 2021 में भारत किस स्थान पर रहा? क्लाइमेट टेक इन्वेस्टमेंट 2021 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो यह भारत इस, इस नौवें स्थान पर रहा है। क्लाइमेट टेक इन्वेस्टमेंट 2021 में भारत नौवें स्थान पर रहा है, जबकि अमेरिका शीर्ष स्थान पर रहा है। अगला प्रश्न है, किस राज्य में Covid nineteen A Y four point two variant के मामले पाए गए हैं? किस राज्य में Covid nineteen A Y four point two variant के मामले पाए गए हैं? तो मध्य प्रदेश में पाए गए हैं। मध्य प्रदेश में Covid nineteen A Y four point two variant के मामले पाए गए हैं मध्य प्रदेश में। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, किस देश ने बारहवीं सदी की नटराज की कांस्य प्रतिमा भारत को सौंपी है? किस देश ने बारहवीं सदी की नटराज की कांस्य प्रतिमा भारत को सौंपी है? तो अमेरिका ने सौंपी है। अमेरिका ने भारत को अमेरिका ने भारत को बारहवीं सदी की नटराज की कांस्य प्रतिमा भारत को सौंपी है अमेरिका ने। अगला प्रश्न है, किसने अपनी पुस्तक एम्स में एक जंग लड़ते हुए पीएम नरेंद्र मोदी को भेंट की? किसने अपनी पुस्तक एम्स में एक जंग लड़ते हुए पीएम नरेंद्र मोदी की पी यानी किसने अपनी पुस्तक एम्स में एक जंग लड़ते हुए पीएम नरेंद्र मोदी को भेंट की है? तो ये रमेश पोखरियाल निशंक ने अपनी पुस्तक एम्स में एक जंग लड़ते हुए पीएम नरेंद्र मोदी को पुस्तक भेंट की है।
हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, जम्मू कश्मीर बैंक के एमडी और सीईओ पद पर किसे नियुक्त किया गया है? जम्मू कश्मीर बैंक के एमडी और सीईओ पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो बलदेव प्रकाश जी को नियुक्त किया गया है। बलदेव प्रकाश जी को जम्मू कश्मीर बैंक के एमडी और सीईओ के पद पर नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, गूगल पे ने स्वास्थ्य बीमा पेशकश के लिए किस जनरल इंश्योरेंस कंपनी के साथ समझौता किया है? गूगल पे ने स्वास्थ्य बीमा पेशकश के लिए किस जनरल इंश्योरेंस कंपनी के साथ समझौता किया है? तो एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के साथ गूगल पे ने स्वास्थ्य बीमा पेशकश के लिए समझौता कर लिया है। हमारा अगला और महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, भारतीय नौसेना ने किस तटरक्षक जहाज का उद्घाटन किया? भारतीय नौसेना ने किस तटरक्षक जहाज का उद्घाटन किया है? तो सार्थक का उद्घाटन किया है भारतीय नौसेना ने। भारतीय नौसेना ने तटरक्षक जहाज का उद्घाटन किया है भारतीय नौसेना ने। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय वैज्ञानिकों ने कार्बन डाइऑक्साइड को किस गैस में परिवर्तित करने के लिए एक प्रकाश रासायनिक विधि विकसित की? भारतीय वैज्ञानिकों ने कार्बन डाइऑक्साइड को किस गैस में परिवर्तित करने के लिए एक प्रकाश रासायनिक विधि विकसित की है? तो मीथेन। भारतीय वैज्ञानिकों ने कार्बन डाइऑक्साइड को गैस में परिवर्तित करने के लिए एक प्रकाश रासायनिक विधि विकसित की जो कि मीथेन है। आई होप दोस्तों यह सभी प्रश्न आपको पसंद आए होंगे और यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे channel GK with Prince YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे हमारी वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में कुछ अन्य बेहद ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।